सुभासपा अध्याच ओमप्रकास राजबर का बड़ा बयान सामने आया है सापा से गड़बंधन पर चुपी तोड़ी है सुभासपा प्रमख ओमप्रकास राजबर पिछले कई दिनों से अकलेस यादव से नाराज चल रहे हैं आए दिन में अखलेस चादव और सपा को लेकर बयान बाजी कर रहे हैं ओम प्रकास राजबर ने आखिरकार मीडिया से बात करते हुए समाजवादी पार्टी के गड़बंदन पर चुपी तोड़ती है पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पहले तलाख होगा उसके बाद नए निकाह के बारे में सोची जाएगी उन्होंने सपा प्रमुख अखलेस चादव पर बड़ा आरूप लगाते हुए कहा कि अखलेस के नौरत लोंने गलस सला देते हैं वो लोक सवाव चुनाव में एसी में बैट कर आजमगड़ और रामपुर में समाजवधी पार्टी के लिए ओड़ मांग रहे थे लेकिन वहां जमीन पर काम कर रहे थे उन्होंने मीडिय से बात करते हुए कहा कि बसपा प्रोंख मायावती के सास्थ अपने तमाम मुद्दों को लेकर बात करने की बात भी बही थी आपको बताते कि इससे पहले ओम-प्रकास राजभर बसपा सिप्कमा मायावती की तारीब भी कर चुके हैं ओम प्रकास राजभर ने वाई कटेकरी की सुरच्छा मिलने पर CM योगी आधितनाद को धन्यवा देते हुए कहा कि मेरी सुरच्छा को लेकर कई दिनों से बात हो रही थी उन्होंने आभी कहा कि मेरे उपर हमला हुआ है इसलिए मैं CM योगी आधितनाद का सुक्र गुजार हुँ क्योंकि उन्होंने सुरच्छा प्रदान कराई है वीरो रिपोर्ट भीमराज दस्तर